नमस्कार दोस्तों लीजिये हम फिर आजिर हैं अपने छोटे से नेचुरल गार्डन में आज की इस वीडियो में जो आप यह पोदा देख रहे हैं यह अक्रोट का पोदा है जब मैंने यह पोदा लगाया था उस समय ज़्यादा गर्मी के कारण यह पोदा सूख गया था जहनिया फूट आई हैं जो बिल्कुल ही सवस्त है और अभी आप जो अक्रोट के पोदे की बराबर में पोदा देख रहे हैं यह हैं शीड लेस लीची का पोदा है इस पोदे को मैंने अक्रोट के पोदे से थोड़ा सा दूर लगाया था सिर्फ यही परियोग करने के लिए क्या अक्रोट का पोदा सर्वयाईव कर पाता है या नहीं हमें अपनी गार्ड्निंग में भी अलग-अलग तरह की पर्योग करने चाहिए, क्योंकि हम अलग-लग तरह की पर्योग से ही सीखते हैं और परकृति भी परिवर्तन सील है मैं जब भी अपने गार्डन में आता हूँ तो यह सोच कर आता हूँ कि आज कुछ अलग सीखना है अगर वीडियो में दी गई जानकारी अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए मेरी चेनल को सब्सक्राइब कीजिए